आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ चिकन की एक बहुत ही बढ़िया जटपट से तयार होने वाली आला रेसिपी तो आईए पहले सीखते हैं कि ये बनेगी कैसे बहुत ही आसान है जटपट तयार होगी तो यहाँ पर सबसे पहले मैं ले रही हूँ ये ओल यह ओइल मैं बना के रखती हूँ ये है अनियन ओइल जब अनियन फ्राई की जाती है और मिकाल दी जाती है तो जो ऑइल होता है वो फ्रेग्रेंट हो जाता है उसमें खुशो आने लगती है प्यास की तो क्योंकि ये recipe काफी बनाई जाती है इसलिए मैं ये chicken बनाने के लिए onion oil यूज करती हूँ तो हमें करनी है onion fry तो यहाँ पर मैंने लिये हैं दो प्याज जिसको मैंने बारी काटा है हाथ से तो इसको हमें करना है fry ये दो onion पिल्कुत तुनहेरी हमें fry करनी है तो इस ओयल में मैं इसको golden fry कर लेगी तो शिकन जो है आप चाहें से refined oil यूज करें बहुत कारे लोग देती जी यूज करना चाहते हैं तो वह भी कर सकते हैं सर्सो का तेल सबसे बढ़िया रहेगा अगर आप यूज करते हैं तो flavor और जादा बढ़ जाता है सर्सो का तेल यूज करने के तो यहाँ पर इस प्याज को तुनहेरा होने तब खूनेंगे इसको बिल्कुल जलने मत दीजिए ता डार्क ब्राउन भी नहीं होने दिना है अ नरम कर रहा है बहुत सारी डिशिज में हम यह नरम प्याज भी यूज करते हैं यहाँ पर थोड़ा सा इसको खलका बोल्डन फ्राई कर रहे हैं और फिर इसको निकाल लेंगे अब इस अनियन ओयल में जब यह अनियन और फ्राई हो रहे हैं तो इसका जो flavor है और बढ़ जा ब्राउन होने के आस पास पहुँच रही है और आप से मैं यह कहना चाहूंगी कि अरजुन की तरह है जैसे अरजुन ने मचली की आँख पर नजर रखी थी आप भी प्याज पर वही आँख रखिए क्योंकि वो 10 सेकेंड जिसमें यह प्याज अचानक से ब्राउन हो जाए और यहां पर जो फ्लेम है वो मैंने मीडियम की हुई है और लगातार मैं इसे चला रही हूं और देख रही हूं देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि अकसर हम प्याज जब भूंते हैं तो उसको भूंता हुआ छोड़के इधर उधर ध्यान चला जाता है वो बिलकुल नह जैसा हो है कि जैसे ही नजर हटाई उतनी देर में ही प्यास काली पड़ गई और ब्राउन हो गई और वो हमें चाहिए नहीं तो मैं यहां लगातार देख रही हूं और इसे चला रही हूं एक मिनिट या कुछ जादा सेकेंड थोड़े इसमें और लगेंगे और इसमें और लगेंगे और यहां पर इस गरम अनियन ओयल में अब मैं डाल रही हूं एक दालचीनी का बड़ा टुकड़ा यहां पर मैंने ली हैं कुछ लॉंगे और हरी इलाइची इस मसाले को खले मसाले को आपको डाला है और इसको अलकाता ज्यादाने इसको 10 सेकेंड के लिए गरम तेल में फ्राइ कर लीजे इलाइची को मोठी इलाइची में नहीं डालती हूं क्योंकि मोठी इलाइची डालने से जो फ्لेवर अब बहुत इंटेंस हो जाता है तो इसलिए फिर छोटी इलाइची मैंने यहां पर इसमें डाली है और अब इसमें डालने जा रहे हैं चिकन यहाँ पर मैं चिकन लेग्स ले रही हूँ, तो यह चिकन जो है अब इस गरम तेल में हम डालेंगे और इसको दोनेंगे जहाँ पर मैंने बेड़ के लेग्स लेए है आब सिंको हम प्राय करते खड़े अच्छचछे और अनियन ओईल में उनको पाट मिनेट को लिए आप चलआएज़े तो तीन ओए टेल मिनेट से हम प्रेखन बूम भूण रहे हैं, अनियन ओईल में और खड़े मसालों में यह दूख इस तरह से इसको उलटते बलटते रहें, अभी दो मिनट और लगेंगे, जब सारा चुकन का जो कलर है वो बदल जाएगा, तब हम इसमें कोर्मे के मसाले दा रहा है, यहाँ पर मैं ले रही हूँ, एक बड़ा चम्मच मैंने लिया है, लाल मिर्च का, यह कश्मीरी लाल मिर् एक चम्मच हल्दी पाउडर, यह चिकन पाउडर है, जो मैंने आधा चम्मच दिया है, और एक बड़ा चम्मच खड़के यह है चिकन मसाला, यह मसाले इस चिकन में डालेंगे, अच्छे मसाले को चिकन के साथ दुनिए, और आच को बिल्कुल आप मीडियम से सिम कर लीजिए, मीडियम से सिम कर लीजिए, बिल्कुल इसको धीरे कर लीजिए, और इसको मसालो को ओल के साथ, और जो चिकन ने भी अपना ओल छोड़ा है, पानी छोड़ा है, उसके साथ थोड़ा सा आपको भूनना है, इस तरीके स यह देखें, मैंने यहां पर चिकन लेग्स लिया है, आप चाहें तो चिकन ब्रेस्ट ले सकते हैं, फुल चिकन ले सकते हैं, तो यहां पर मसाली के साथ, चिकन को दो मिनट के लिए आप ढ़के रखी और उसको भूने दीजिए, इसके बाद इसमें हम डालेंगे next ingredient, इसको इ मुर्ग यहां पर भून चुका है, मसालों के साथ, आईए इसमें डालते हैं हम एक कप दही, यह दही है 300 ग्राम के करी और एक कप, यह दही जादा खट्टा नहीं है, ठीक ठीक है, क्योंकि यही एक main ingredient है, तो इसलिए दही बहुत जादा खट्टा नहीं होना चाहिए, इसम दही डालके कीजिए मुर्गे की भूनाई, अच्छी तरह से इसको भूनिए, उपर से नीचे चलाईए, थोड़ा ध्यान रखिएगी कहीं, चिकन नीचे से लगे ना, बस यही आपको ध्यान रखना है, बाकि जैसे ही दही का पानी निकलेगा, यह अपने आप भूनता रह दही भी मिक्स हो गई है, मसाले भी मिक्स हो रहे हैं, और अब इसको ढख कर मैं 10 मिनट के लिए छोड़ूंगी, और फिर इसको चेक करेंगे, तो इसको अब हम 10 मिनट के लिए ढख देते हैं, लेकिन बीच पीछ में आप देखते रही है, उस आँच जो है आपकी जो गैस क फ्लेम है उसको एकड़म मीडियम से भी थोड़ा कम ही रखिए यह देखी प्यास जो हमने गोल्डन फ्राइ किया था यह थंडा हो चुका है और यह देखिए इसका क्रिस्प एंड क्रंच बिल्कुल ऐसा ही प्यास आप करेंगे अब आप इस प्यास को हाथों से क्रश कर लिजिए इस तरह से इसको हाथों से कर लिजिए और देखिए क्योंकि यह बहुत अच्छी तरह से फ्राइ किया गया है ठंडा हो चुका है तो देखिए इसका क्रंच और यही हमें अपने चिकन कॉर्मे के लिए चाहिए तो आप भी ऐसे प्यास को हाथों से इसको क्रश कर लिजिए कॉर्मे में जो हलकी सी मिठास है वो प्यास के इस मीठे पन से आ जाएगी लेकिन हम थोड़ा सा उसमें ब्राउन शुगर भी डालेंगे डालेंगे तो इस प्यास के अंदर मैं थोड़ी सी आधा चमच के करीब या फिर आप एक चथाई चमच भी ले सकते हैं ब्राउन शुगर डालके इसको और इसका क्रंबल बनाऊंगी यहां पर एक छोटा चमच यह बहुत चोटा वाला चमच है ब्राउन शुगर जो है को म करते हैं खाने को लज़दार बनाने के लिए उसमें टेस्ट और फ्लेवर पैदा करने के लिए तो आप जब भी अगर शुगर यूज करना चाहते हैं भूनी हुई प्याज में तो आप उसमें थोड़ी सी चीनी जो है और अगर अवेलेबल है तो ब्राउन यूज कीजिए इस तरह से आप इसको कैरमेलाइज अनियन में डाल कर कर लिए नाव इस रेडी टू बी यूज़ट दही के साथ चिकन को भूनते हुए हो गए हैं साथ मिनट आए चेक करते हैं ये देखिए जहां पर मैंने ख्लेम को मेडियम रखा हुआ है और आप देख सकते हैं चिकन का पानी दही का पानी ये उपर आ रहा है इसका मतलब की मुर्ग जो है अच्छी तरह से भून चुका है आई एक बार तर्ची चला लेते हैं चिकन है तो जादा देर गलने में लगेगा नहीं आप चाहें तो खुला पका सकते हैं और चाहें अगर जल्दी है तो एक सीटी भी आप लगा सकते हैं इस टाइम पर इसमें अब हम डालने जा रहे हैं ये भूनी हुई करमेलाइजड प्याज जिसमें हमने थोड़ी सी ब्राउन शुगर भी डाली थी और क्रश किया था ये इसमें डाल दीजिए इसको मिक्स कीजिए चिकन में और एक सीटी अगर आप लगाते हैं तो आपका चिकन गल जाएगा और अगर आपको लगता है कि आपको थोड़ा शोरवा चाहिए तो आप इसमें आधा गलास पानी डाल सकते हैं ये देखिए चिकन कोर्मे की रंगत देखिए और इसका मसाला बहुत ही बढ़िया खुश्बू आ रही है ये देखिए इस तरह से इसको हिलाईए बनने के बाद तो ये दही का जो मसाला है वो भी उपर आ जाएगा ओयल भी सब इसमें मिक्स हो जाएगा और सर्फ कीजिए इसको गर्मा गरम रोटियों के साथ नान के साथ चावल के साथ महमान नवाजी कीजिए बनाइए चिकन कोर्मा मेरी इस विधी से जटपट तैयार होगा और बहुत ही बढ़िया लजीज बनेगा तो दोस्तों जल्दी आपसे मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ तब